यतिन, क्या कहा गया है Infosys को लेकर और प्राइस टारगेट्स को लेकर?
देखिए, स्टॉक तो अंडर रिव्यू है, तो बहुत सारे ब्रोकरेज ने प्राइस टारगेट जो है वो मोर और लेस मेंटेन किया है। अगर हम स्पेसिफिकली बात करें सीएलएसए की, तो इनका मानना यह है कि कंपनी को कोई प्रकार का रिस्क ग्रोथ को नहीं लगता है। तेरह से पंद्रह परसेंट के साल दर साल बेसिस पे ग्रोथ कांस्टेंट करेंसी बेसिस पे कंपनी पोस्ट कर सकती है। इसके अलावा कॉन्फिडेंस है इनको कि मार्जिन को भी थोड़ा बहुत इंप्रूव किया जाएगा आने वाले क्वार्टर्स में। तो जहां तक कि ट्रेजेक्टरी का सवाल है, कमेंट्री पॉजिटिव है। और दूसरे अगर हम ब्रोकरेजेस भी देखें तो मोर और लेस यही व्यू आ रहा है कि जिस हिसाब से जो सेटअप है और इंटरनेशनल IT demand को लेकर कंसर्न्स है, वैसा कुछ भी मैनेजमेंट ने नहीं किया है। सीएलएसए का जो बाय टारगेट है वो है 2040। मक्वेरी ने आउट परफॉर्मर कॉल रखी है, HDFC Bank पे टारगेट है 2005, सीएलएसए ने टारगेट मेंटेन किया है। मैनेजमेंट का मानना यह है कि 20 से 25 परसेंट की डिपॉजिट ग्रोथ इनकी मेंटेन रहेगी, क्योंकि जो ब्रांच एडिशन प्लान्स हैं उसके द्वारा ये आराम से अचीव हो सकता है। मक्वेरी की तो ये टॉप पिक है सेक्टर की। इससे इसके अलावा सीएलएसए का ये कहना है कि मैनेजमेंट ने एनालिस्ट के कंसर्न दूर किए कि एचडीएफसी और HDFC Bank के मर्जर के बाद एक बड़ी साइज की ऑर्गेनाइजेशन खड़ी होगी, तो बड़ी साइज पे ना जाए, वो बड़ी साइज पे भी वो ग्रोथ कर पाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि साइज बड़ी हो गई तो ग्रोथ पे चैलेंजेस रहेंगे या वो बेस इफेक्ट रहेगा, तो वैसा कोई प्रकार का ये नहीं है। इनफैक्ट कंपनी ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि आरबीआई इनको आईसीआईसीआई बैंक और कोटक बैंक की तरह ही स्ट्रक्चर दे पाएगी, जिसका मतलब ये है कि इंश्योरेंस, एएमसी सभी की सभी जो इकाइयां हैं, जो सब्सिडरीज हैं, वो होल्डको की तरह वो आगे चलते हुए भी चला पाएंगे। क्योंकि बाजार में एक स्पेकुलेशन था कि शायद इनको अपना एएमसी बिजनेस या इनका इंश्योरेंस बिजनेस बेचना पड़े मर्जर के लिए, तो अगर आरबीआई अलाउ करता है तो आईसीआईसीआई बैंक और कोटक बैंक की तरह ही ये ऑर्गेनाइजेशन भी उसी स्ट्रक्चर की तरह काम करता रहेगा।